अच्छा हुआ बेटा जो तुम Palak के पिता को ढूंढ लाए और सही वक्त पे उन्हें घर ले आए, वरना माँ इन्हें बर्बाद कर देती।
मैं अकेला नहीं था दादी, ईशान ने भी मेरा पूरा साथ दिया था।
श्रीनाथ जी की कृपा से आपको आपका घर वापस मिल गया। हम सब बहुत खुश हैं।
आप लोगों का साथ नहीं होता तो ये सचमुच नामुमकिन था। अगर भाई साहब बोली नहीं लगाते तो उनके आने तक हमारा घर नीलाम हो चुका होता।
हम लोग आप सबका कितना भी शुक्रिया अदा करें उतना कम होगा। दक्ष ने हमारा बहुत साथ दिया है, इतना तो कोई अपना ही कर सकता है।
भैया आखिर बेटा किसका है? <laughs>
दक्ष, कहाँ जा रहे हो बेटा?
यहाँ सब लोग मुझे हीरो साबित करना चाहते हैं। मैं चाहे जितना भी कर लूं, जो भी कर लूं, मैं अपने पापों का भुगतान नहीं कर पाऊंगा।
तुमने जो हमारे लिए किया है, हम ये कर्ज कैसे उतार पाएंगे?
आप मुझे शर्मिंदा कर रही हैं।
एक बात कहूँ बेटा, तुम ये जो कुछ भी सोच रहे हो ना, वो सोच तो हमारी ही दी हुई है। वो तुम्हारा कसूर नहीं था, किस्मत का दोष था, उसे भूल जाओ। आज तुम्हारी वजह से मेरे पति मुझे वापस मिले। I don't have words to thank you my child. बहुत बहुत शुक्रिया। देखो, जिंदगी में तुम्हारी हर मुराद, हर सपना पूरा होगा। आज मुझे यकीन हो गया है, मेरे Palak के लिए तुम ही हो, तुम ही उसके पति हो।
बेटा, Palak को तुम्हारी दुआ अपने आप ही मिल जाएगी, क्योंकि तुम उसके साथ जो हो बेटा।
नहीं नानी, मैं Palak की उम्मीदों पर कभी खरा नहीं उतरा। वो मेरे बगैर ही ज्यादा खुश रह सकती है।
दक्ष,
Thank you.
मैं Palak से अपना रिश्ता कैसे जोड़ पाऊंगा? कैसे भगवान, कैसे?
बुआ जी, मैं खबर आने के लिए बेताब हूँ।
केशवी, बुआ जी, भगवान ने हमारी सुन ली, Palak का घर बिकने से बच गया।
ओ नो, ये कैसा हो गया?
तुम खुश नहीं हो केशवी? Palak का घर अब बिकेगा नहीं।
नहीं नहीं, बहुत खुशी हुई, मुझे तो बहुत खुशी हुई। मैं तो बस यही सोच रही थी कि चमत्कार हुआ कैसे।
चमत्कार को नमस्कार। देखा जाए तो ये चमत्कार ही है बुआ जी। दक्ष ने पता नहीं कैसे किसी तरह से Palak के पापा को ढूंढ लिया और उसके बाद उन्हें वक्त पे घर भी ले आया। वाकई में भगवान है बुआ जी। दक्ष ने तो वाकई कमाल कर दिया। अगर दक्ष नहीं होता ना तो ये सब नहीं होता।
माँ को पूरा यकीन था कि उन्हें Palak का घर मिल जाएगा, लेकिन नहीं मिला। कितना दुख हुआ होगा उन्हें। देखिए ना, चमत्कार करने वाले के साथ ही चमत्कार हो गया। जय माता दी।